Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए custard Falooda की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये बहुत ही टेस्टी बनती है, इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे वन फोर्थ कप रोस्टेड वर्मिसेली सेमिया और इसे एक पैन में डालकर ड्राई रोस्ट कर लेंगे। अगर आपके पास रोस्टेड सेमिया नहीं है तो आप सिंपल सेमियों को भी एक चम्मच घी डालकर गोल्डन ब्राउन कर लें। हल्का सा ड्राई रोस्ट करने के बाद हम इसमें डालेंगे दो कप दूध। गैस का फ्लेम मीडियम ही रखेंगे। एक उबाल आने देंगे और इसे बीच बीच में चलाते रहेंगे। आप इसको ऐसे ना छोड़ें, नहीं तो ये नीचे लग सकता है। दो तीन मिनट के लिए इसको ऐसे ही पकाएंगे। मैंने यहाँ आधा कप दूध लिया है और इसमें एक चम्मच कस्टर्ड पाउडर डाल देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम लेंगे दो चम्मच मिल्क पाउडर। मैंने यहाँ नेस्ले का मिल्क पाउडर लिया है, आप कोई भी ब्रांड का मिल्क पाउडर यूज़ कर सकते हो। अभी आपको इसमें कुछ गुठलियाँ दिख रही होंगी, पर कोई बात नहीं, जब आप इसको दूध में डालोगे तो अपने आप ही डिज़ोल्व हो जाएंगी। ये देखिए, दूध में उबाल आ चुका है। अब हमने जो कस्टर्ड पाउडर और मिल्क पाउडर का मिक्सचर तैयार किया था वो डाल देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे और गैस का फ्लेम हम लो ही रखेंगे। साथ साथ हिलाते रहेंगे और जो साइड्स पर मलाई है उसे बीच में करते जाएंगे। फ्रेंड्स, ये ध्यान ज़रूर रखें कि आप चीनी पहले ना डालें। अगर आप चीनी पहले डाल देंगे तो सेवियों को सॉफ्ट होने में थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा। पूरे दस मिनट हो चुके हैं इसे पकते हुए। ये देखिए, सेवियां अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी हैं और मिक्सचर थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। इसको ऐसे ही हिलाते रहेंगे और एक मिनट के लिए प्लेट से ढक देंगे और गैस का फ्लेम हम लो ही रखेंगे। एक चम्मच सब्जा को आधा कप पानी में पंद्रह मिनट के लिए भिगो देंगे। ये बहुत ही हेल्दी होते हैं। अगर आप ना खाना चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हो। अब मैं इसमें वन फोर्थ कप चीनी डाल रही हूँ। चीनी डालकर दो मिनट के लिए और पका लेंगे और इसे खुला ही पकाएंगे। अब हम इसे ढककर नहीं पकाएंगे और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब हम कांच के दो गिलास लेंगे और ये देखिए साइड्स पर इस तरह से शरबत लगा लेंगे। ऐसा करने से देखने में सुंदर दिखेगा ही और फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा। सब्जा अच्छी तरह से फूल गया है और एक एक चम्मच सब्जा का डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे कटे हुए कुछ फ्रूट्स। फिर हम इसमें डालेंगे ठंडी ठंडी सेवियां।
और फिर से थोड़ा सा फ्रूट डाल देंगे। फ्रूट डालने के बाद फिर से डालेंगे थोड़ी सी सेवियाँ। लास्ट में हम डालेंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट और टूटी फ्रूटी और थोड़ा सा शरबत। ये हमारा टेस्टी डिलीशियस custard Falooda बनकर रेडी है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। Thanks for watching my video.